Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Tumre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल magnet brains पे, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी कंटेंट। जी हाँ, आप सभी जानते हैं magnet brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम पे जब बात करता हूँ क्लास केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन बढ़िया और शानदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं, कोई छोड़ने की बात नहीं, कुछ रह जाने की बात नहीं होती है। 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है, जिसमें सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs, और क्या चाहिए सर, सब कुछ 100% आपको प्रोवाइड किया जाता है बढ़िया और शानदार तरीके से। जब मैं बात करता हूं हिंदी मीडियम की, तो magnet brains हिंदी मीडियम पे सर क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, जिसमें cbse और दिल्ली बोर्ड के साथ <coughs> सॉरी चार स्टेट बोर्ड को भी कवर करते हैं, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड, बढ़िया और शानदार तरीके से, बढ़िया और शानदार तरीके से। साथ ही साथ ई बुक्स एंड E-Notes, इसको भी कवर किया जाता है। ये सब भी अवेलेबल है सर, बस इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कहां पर, कहां जाना पड़ेगा सर, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है। कहां जाना है? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहां पर आपको एक लिंक मिलेगी, क्लिक करेंगे सीधे अपने नोट्स उठा लीजिए, कोई दिक्कत की बात वहां से वहां तक नहीं आने वाली है, नहीं आने वाली है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आने वाली, बस चालू हो जाइए बढ़िया तरीके से। तो सर कहां पहुंच गए थे अपन? अच्छा, Multiple Choice Questions चल रहे थे सर, Multiple Choice Questions चल रहे थे, ज्यादा क्वेश्चंस थे, इसीलिए अपन ने क्वेश्चन 11 टू 19 इसमें करना है, 1 से 10 तक हो चुके थे। तो सर मजा आएगा Type 1 में, बिल्कुल तूफानी हो जाएगी Type 1 में, बस लगे रहिए सर, तूफानी हो जाएगी Type 1 में, बिल्कुल लगे रहिए, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली। मैंने कहा ठीक है सर, फिर फिर ठीक है सर, निपटा देंगे, निपटा देंगे भाई, निपटा देंगे, कोई दिक्कत की बात यहां से यहां तक नहीं होने वाली। मैंने कहा ठीक है सर। तो सर आप थोड़ा सुनिए और समझिए और एक साथ समझते हुए चलिएगा। चलें, चले कि नहीं चले? बिल्कुल सर, चालू करें। पहला क्वेश्चन ये लीजिए सर, बफर, ए बफर बफर, चलो, which of the following will produce a buffer solution when mixed in equal volume? <clears throat> कह रहा है इनको मिला रहा हूं, <coughs> इनको मिलाने के बाद बफर सॉल्यूशन बनाना है भैया। मैंने कहा ठीक है बना लेंगे भैया बफर सॉल्यूशन कि नहीं? बिल्कुल सर, बिल्कुल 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 बफर सॉल्यूशन तैयार कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, चलें आगे, चले क्या? ठीक है, अब सुनो, सबसे पहले दिया है point one mole of DM of ammonium hydroxide, और ये भी दिया हुआ है point one mole of DM cube HCl। अगर देखें तो दोनों एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर लेंगे, सॉल्ट हो जाएगा, मतलब पॉइंट वन मोल आपको मिल जाएगा ये एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करेंगे तो क्या बनेगा, अमोनियम क्लोराइड, ये तैयार हो जाएगा सर, ये तैयार हो जाएगा बस। तो सर यहां तो बफर के लिए अपन कहते हैं ना थोड़ा सा एक <clears throat> सॉल्ट के साथ वीक एसिड या वीक बेस वगैरह लगता है, लेकिन यहाँ तो एसिड कुछ बना नहीं है तो अपन इसको तो लेंगे नहीं भाई, ए ऑप्शन अपना यहाँ पर नहीं होने वाला। मैंने कहा ठीक है सर, ए नहीं तो कोई और सही, कोई और नहीं तो कोई और सही, बात समझ रहे हो, ठीक है, तू नहीं तो कोई और सही और कोई और नहीं तो कोई और सही। तो भैया अगर ए नहीं तो कोई और सही तो कौन, बी हो सकता है, और बी नहीं तो फिर कोई और सही, सी डी भी तो हो सकता है। तो ऑप्शन की कमी नहीं है सर, है ना, ऑप्शन की कमी नहीं है। चलिए आ जाइए, 0.05 mole dm cube of ammonium hydroxide और 0.1 मोल ऑफ HCl। अब समझो सर, ये कम है ये ज्यादा है, तो पहली बात तो भैया न्यूट्रलाइज होके कम वाले के बराबर का बन जाएगा क्या, सॉल्ट, क्या बन जाएगा NH4OH, और उसके साथ HCl भी बचेगा थोड़ा, है ना, HCl भी रहेगा, तो ये बनेगा सर। अब इसमें अगर आप देखो तो सॉल्ट तो बन गया, सॉल्ट तो बन गया, <coughs> रुक जाओ, सॉल्ट तो तैयार हो गया, सॉल्ट की कमी नहीं है, सॉल्ट तो बन गया, लेकिन सर यहां पर मेरे पास स्ट्रॉन्ग एसिड है, और मैं कहता हूं ना सर जी मेरे को स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं चाहिए होता, साथ में या तो वीक एसिड या तो वीक बेस चाहिए होता, तो ये तो पॉसिबल ये भी नहीं है। लो भैया, तो मैंने अभी कहा था ना तू नहीं तो कोई और सही और कोई और नहीं तो, अब दूसरा वाला चेक कर लेते, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, देख लेंगे देख लेंगे, चलो चलो ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, आगे देखते हैं। 0.1 mole dm cube ammonium hydroxide and 0.05 mole dm cube dm minus three HCl। मैंने कहा ठीक है, आप ध्यान से सुनना सर, ये कम है ये ज्यादा है, तो सर पूरा HCl use हो जाएगा ये बनाने में, तो यहां बनेगा 0.05 मोल dm minus three. देखो यार ये कम वाला जो होता है उतना ही सॉल्ट बनेगा, HCl और अमोनियम क्लोराइड क्या बनेगा NH4Cl, और अब क्या बचेगा सर, ये बच जाएगा, और ये आपका वीक वीक बेस है, ये आपका क्या है, वीक बेस है। तो सर अब ये दिख रहा है मेरे को बफर सॉल्यूशन, और ये सॉल्ट का का है, ये सॉल्ट है वीक बेस स्ट्रॉन्ग एसिड का, तो भैया ये आपका बफर सॉल्यूशन है। तो बिल्कुल C for cute answer, C for cute answer. भाई इसके लिए आप जाइए मेरे रिकॉर्डेड लेक्चर्स में जाइए, बिल्कुल मैंने इसके इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में आप देखिए class 11 की प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां से जाइए आप किस पे, equilibrium चैप्टर में सर ढूंढिए, मैंने वहां करवाया है आपको, और इतना तगड़ा करवाया है ना कि आपको मजा आ जाएगा। थोड़ा थोड़ा पढ़ो तो, थोड़ा करो तो, अगर मजा नहीं आए तो बात वाली बात सर, बात वाली बात इतनी गारंटी देता हूं मैं आपको, बात वाली बात इतनी गारंटी देता हूं मैं आपको।
बात वाली बात इतनी गारंटी देता हूं मैं आपको, कोई दिक्कत तो नहीं, इतनी गारंटी देता हूं मैं आपको। चलो जल्दी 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 फटाफट देखते चलेंगे, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं है। Done, C for cute answer, पक्का? चलिए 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 चलो बढ़ जाएं, बढ़ जाएं कि नहीं बढ़ जाएं? बढ़ना ही पड़ेगा सर। <clears throat> हो गया ये, ये देखिए सी आंसर बोला था, सी आंसर बोला था, बिल्कुल। अगले वाले पे ये क्या कहता है, in which of the following solvent is silver chloride most soluble? AgNO3 नहीं, इसमें भी नहीं होगा। HCl में सिल्वर क्लोराइड और AgHCl का कुछ नहीं होगा, H2O में भी नहीं। भैया एक्वस अमोनिया आंसर है। आपको मैं बताऊं, ये एकदम सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बना लेता है। देखो मैं बताता हूं, सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बना लेता भाई, कुछ इस तरीके से। देखो ये सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बना लेता है। क्या है सर? सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बना लेता है, मतलब डी फाइनल आंसर है, डी फॉर धोखा। जल्दी भैया, किस किस को मिल चुका है, है ना, किस किस को मिल चुका है भाई धोखा, किस किस को मिल चुका है? कहोगे सर यार पुरानी बातें याद दिला रहे हो आप। मैंने कहा नहीं यार, मैंने तो ऐसा बोला ही नहीं पुरानी वाली बातें याद दिलाने का ऐसा कुछ। चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है, समझ गए, समझ गए भाई, समझ गए, आपका दुख समझ गए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल आपके दुख से रूबरू हो गए, ठीक है कि आप क्या कहना चाह रहे हो। चलो बढ़े आगे, चलिए डी फॉर धोखा, ठीक है, क्लियर है। अगले वाले पे चले, बारह हो गया, तेरहवें पे चले, चलो तेरहवें पे चलते। ये लीजिए भाई, थोड़ा सोचो, थोड़ा सोचो तेरहवें वाले को, थोड़ा सा दिमाग लगाइए तेरहवें क्वेश्चन पे, मजा आ जाएगा तेरहवें क्वेश्चन पे। थोड़ा सा क्या बोलना चाह रहा है तेरहवां क्वेश्चन, समझे क्या कह रहा है?
हुआ। What will be the pH of 0.01 molar dm cube CH3COOH Ka दे दिया है आपको। भैया क्या दिया है? एसिड कांस्टेंट दे दिया। कितना दे दिया एसिड कांस्टेंट? 1.74 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन भी दे के रखा है, वैसे तो, वैसे तो कॉन्सेंट्रेशन भी दे दिया है भाई। कितना दे दिया है ये? मैंने कहा ठीक है सर, पीएच निकालने की बात कर रहा है, चलो बताओ क्या फॉर्मूला होगा पीएच का, जल्दी बताएँगे क्या फॉर्मूला होगा पीएच का। चलो तो करें, चलो यार इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला था सर, वो आप लोग ने ध्यान नहीं दिया, इसीलिए थोड़ी सी दिक्कत बैठ रही है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, चलिए करें अपन फटाफट, ध्यान से देखेंगे। सर क्या होता है, half P K A minus P K A minus log C, ये फॉर्मूला होता है। ठीक है, यहां पर एसिड दिया हुआ है और अपन को बस कंसंट्रेशन दिया है, तो हमने कहा ठीक है sir weak acid <coughs> weak acid का फंडा है ना, ठीक है। pH equals to one by two. अब एक बात बताओ क्या है पीके, याद करो लॉग, अपना पीएच वाला फंडा क्या था, माइनस लॉग ऑफ के ए, यही होगा, तो रखो यहां पे minus log of K A minus log C, यही होना चाहिए। और अगर यहां निकालें तो पीएच इक्वल्स टू हाफ, ठीक है, माइनस लॉग क्या हो जाएगा, K A one point seven four into ten की power minus five minus log C क्या है, सी क्या है, सी क्या है, सी कंसंट्रेशन 0.01, ऐसा one point two, sorry one upon two. अब इसको सॉल्व कर लो एक बार। <coughs> सर मैं चाहता हूं इसको हटा देता हूं, जगह चाहिए थोड़ी खाली। माइनस लॉग क्या दिया हुआ है 1.74 और कुछ इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। मैंने आपको लॉग की प्रॉपर्टी पढ़ाई थी, m इंटू एन, तो लॉग m प्लस एन हो जाता है और माइनस का साइन है तो माइनस लॉग 1.74 और फिर प्लस का फिर माइनस होएगा, माइनस लॉग ऑफ 10 की पावर माइनस फाइव, यही होता है। ठीक है सर। <coughs> अब उसके बाद यहां तो प्लस लगा दो, यहां तो प्लस रहेगा, ये देखो लॉग टू की वैल्यू होती है पॉइंट थ्री जीरो वन, ठीक है, तो लॉग इसकी लगभग मान लेते हैं पॉइंट टू होगी, लगभग मान लेते हैं पॉइंट टू होगी, और ये प्लस, हाँ अंदर ये आगे आ जाएगा तो ये हो जाएगा भाई लॉग एम की पावर एन, तो ये आगे आ जाता है, ये आगे आ जाता है तो नॉर्मल फाइव, लॉग टेन की वैल्यू वन, तो ये आ रहा है फाइव और ये माइनस टू, तो कितना हो जाएगा फोर पॉइंट एट, लगभग फोर पॉइंट एट आ रहा है सर ये माइनस, फिर ये लॉग ये कितना है <coughs> लिख सकता हूं, ये फिर आगे आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो ये जब आगे आके प्लस होगा 4.8 और ये आगे आके हो जाएगा प्लस टू, लॉग टेन क्या हो जाता है वन हो जाता है, तो सर कितना हो जाएगा one by two into six point eight, तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट नाइन के आसपास पीएच। ये पीएच कितना आ रहा है थ्री पॉइंट नाइन के आसपास पीएच, थ्री पॉइंट नाइन या थ्री पॉइंट एट के आसपास, ठीक है, थ्री पॉइंट नाइन दिख रहा है, सीधा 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 थ्री पॉइंट नाइन दिख रहा है। तो ये लीजिए C for cute answer, C for cute answer, जल्दी चेक कर लो, जल्दी जल्दी जल्दी, सी फॉर क्यूट आंसर, फटाफट, सी फॉर क्यूट आंसर, बिल्कुल बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं, डन, सही चल रहा है ऑप्शन, बढ़िया आंसर, क्यूट आंसर है सर। सर घबराना नहीं है, घबराना नहीं है बिल्कुल, अगर घबराओगे तो दिक्कत हो जाएगी, घबराओगे तो दिक्कत हो जाएगी बहुत ज्यादा, ठीक है, क्लियर हुआ, पक्का डन यहां तक तो। चलो आगे बढ़े, चलिए ये देखिए थ्री पॉइंट फोर, कुछ तो गलती कर दी <coughs> भाई, करना डिवाइड करना, डिवाइड करना टू से, ये और बोल भी नहीं रहे हो तुम लोग, तो सी कहां से आंसर है भाई, आंसर तो ये है ना, <coughs> बोल भी नहीं रहे हो तुम लोग कि आंसर थ्री पॉइंट फोर है, ध्यान से उतर गया मेरे तो, ठीक है, तो ए आंसर है। चलो भैया अगला क्वेश्चन, <coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बढ़िया, क्या बोल रहा है, के ए दे दिया भैया, एसिटिक एसिड का के ए दे दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कितना दे दिया है वन पॉइंट एट इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, मैंने कहा ठीक है सर, और साथ ही साथ के बी भी दे दिया है, मतलब बेस भी है सर, कितना दे दिया है वन पॉइंट एट इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। तो मैं एक बात बताऊं सर, ठीक है ठीक है, पीएच ऑफ अमोनियम एसीटेट, आपको पीएच निकालना है इसका, अमोनियम एसीटेट, इसका पीएच निकालना है आपको, ठीक है। इसका मैंने कहा ठीक है सर निकाल देंगे, बहुत इजी है, कोई ज्यादा दिक्कत की बात इसमें होने नहीं वाली है, बढ़िया तरीके से हो जाएगा सर, एक तरफा, ठीक है। बस थोड़ा सा कुछ याद करो भाई, कुछ थोड़ा सा याद करो। ये अगर आप देखें तो ये है strong, sorry weak acid weak base, मतलब भाई ये थोड़ा कॉम्बिनेशन हो रहा है वीक एसिड वीक बेस वाला, और अगर combination weak acid weak base वाला हो रहा है मतलब कोई तो लफड़ा है, तो वही फॉर्मूला लगेगा वीक एसिड वीक बेस वाला। क्या तुम्हें याद है? क्या याद है? जल्दी बताओ, किस किस को याद है? तो भैया बता दो जल्दी क्या होने वाला है, जल्दी। चलो भाई, तो नहीं बता रहे हो क्या तुम लोग? कट्टी हो गया आज मुझसे, है नहीं बता रहे हो इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो देखिए इसका फॉर्मूला क्या होता है sir ji, seven plus half P K A minus P K B, ये फॉर्मूला होता है सर, ये फॉर्मूला होता है। इससे आपका निकल जाता है pH of ammonium acetate, ammonium acetate, बिल्कुल सर। ये क्या है ऐसा अमोनियम एसीटेट, ये बीच में ऐसा। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, समझ तो अपन लेंगे ही, कहीं ना कहीं से निकालना है निकाल लेंगे सर, कहीं जाने नहीं देंगे इसको, जाने नहीं देंगे तुझे, बिल्कुल सर। तो पहले तो पीके पीके भी निकाल लो, और पीके पीके भी क्या होता है सर? अगर मैं पीके की बात करूं तो वो होगा माइनस लॉग ऑफ के, और अगर मैं पीकेबी की बात करूं तो वो क्या होगा? यही होगा सर। मैं अगर कॉमन सेंस लगाऊं तो माइनस लॉग के ए कितना दिया हुआ है और यहां कितना दिया है, तो एक बात बताओ सर, ये दोनों वैल्यू तो सेम ही आएंगी। अगर मान लो ये पूरा सॉल्व होके पांच भी आया और ये भी सॉल्व होके पांच आया, तो सर दोनों को माइनस करना है, पीके ए माइनस पीके भी करना है, तो ये तो पूरा का पूरा सम कितना हो जाएगा सर? आप जानते हो ना, जीरो, क्योंकि भाई एक वैल्यू में से दूसरी सेम वैल्यू को माइनस करोगे तो जीरो होगा। अगर ये पूरा जीरो तो सब कुछ जीरो नहीं हो जाएगा, तो बचेगा कितना? सेवन। और वीक एसिड वीक बेस दोनों, तो भैया तो आपका पीएच तो सेवन ही आना है ना, <coughs> आपका पीएच तो सेवन ही आना है ना। सी फॉर कूट आंसर है, आपका पीएच तो यही आना है ना, सी फॉर कूट आंसर। क्या बोलते हो जल्दी बताओ, क्या बोलते हो जल्दी बताओ। <clears throat> सी फॉर क्यूट आंसर, जल्दी देख लीजिए। Question number 14 complete, complete भाई, कंप्लीट, डन, कंप्लीट, कोई दिक्कत की बात नहीं है कहीं से कहीं तक। जल्दी देखो, चलो हो गया पक्का, कोई दिक्कत तो नहीं है? तो सी फॉर क्यूट आंसर। आगे बढ़ू, जल्दी देख लो, बिल्कुल इजी था सर। ये फॉर्मुलेस याद रखो भाई, अगर ये फॉर्मुलेस को याद नहीं रखोगे ना आप तो आपको दिक्कत बहुत आएगी सर, ठीक है। तो ये हटा दिया। Next question, next question, next question, next question, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल बढ़िया तरीके से। चलिए इसको ले लीजिए स्क्रीनशॉट, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलो भैया, तो ये हो गया था खत्म। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15। मजेदार, शानदार, लाजवाब, कोई दिक्कत की बात नहीं। <coughs> सर घबराना नहीं है, है ना, जो घबरा गया निपट जाएगा। Which of the following option will be correct for the stage of the half completion of the reaction? भैया आधी कंप्लीट हुई है। <coughs> नारन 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 नारन। <coughs> सर हाफ कंप्लीट का मतलब, <coughs> हाफ कंप्लीट का मतलब 50% कंप्लीट। और सर हम ये जानते हैं 50% कंप्लीट में तो जो इनिशियल कंसंट्रेशन है और जो फाइनल कंसंट्रेशन है वो बराबर हो जाता है। 50% में तो यही होगा ना। मान लो ये ए पहले से शुरुआत हुआ था, ये 100 था, अब ये रिएक्शन चलने लगी, रिएक्शन चलने लगी, आधी हो गई, तो आधी पे क्या हो जाएगा, ए आपका 50 हो गया और बी भी आपका 50 हो गया, तभी तो अपन कहेंगे आधी रिएक्शन कंप्लीट हो गई है। तो अपन ये कह सकते हैं 50% रिएक्शन में ए किसके इक्वल हो जाएगा, बी के इक्वल। ए किसके इक्वल हो जाएगा, बी के इक्वल। मैंने कहा ठीक है सर, ए किसके इक्वल हो जाएगा, बी के इक्वल। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा आपकी बात मान ली मैंने। ए किसके इक्वल है, बी के इक्वल। अब देखो सर, अब हम जानते हैं जो डेल्टा जी होता है minus two point three zero three R T log K C, यही होता है ना इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होता है, केसी क्या होता है sir ji, product upon reactant. Product में कौन है, बी, रिएक्टेंट में कौन है, ए। तो भाई ये तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, दोनों बराबर हैं, तो क्या आ जाएगा, केसी की वैल्यू 1, केसी की वैल्यू 1, तो केसी की वैल्यू 1 रखेंगे तो delta G equals to minus two point three zero three R T log one. Log one की वैल्यू कितनी होती है, 0। ये 0 हो गया तो भैया डेल्टा जी क्या हो जाएगा, 0। और डेल्टा जी अगर 0 हो गया तो भैया आंसर आ गया। अरे आलूआ, आलू भैया, ए फॉर आलू, ठीक है भैया। चलिए तो A is the right answer, कोई दिक्कत तो नहीं है, अपना ए आ गया भैया राइट आंसर।
ए आ गया अपना राइट आंसर, ए फॉर आलू। जल्दी भाई, क्वेश्चन नंबर 15 हो गया। आप कितने बचे? 16, 17, 18, 19। भैया फटाफट खत्म करेंगे बेटा, टाइम मत लगाओ यार, मेरे को पसंद नहीं इतना ढील वील। तेजी में चलना है अपन को, बहुत तेजी में चलना है अपन को, बहुत फटाफट तेजी में चलना है, जल्दी बताओ। हो गया? जल्दी। Delta G equals to zero, delta G equals to zero, delta G equals to zero, बिल्कुल डेल्टा जी इक्वल्स टू जीरो। कोई परेशानी, कोई दुख, कोई दर्द अगर हो तो बता दीजिएगा, अगर हो तो बता दीजिएगा। बिल्कुल डन डना डन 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 डना डन डन, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, ये देखिए ए फॉर आलू, question number 16। On increasing the pressure in which direction will the gas phase reaction proceed to re-establish equilibrium is predicted by applying the Le Chatelier's principle. Consider the reaction. ठीक है भैया, रिएक्शन को कंसीडर कर लिया, ये देखो, ठीक है। Which of the following is correct if the total pressure at which the equilibrium is established is increased without changing the temperature? देखो यार, टोटल प्रेशर चेंज की बात कर रहा है, ये नहीं कि एक साइड के चेंज की बात कर रहा है या कुछ ऐसा वगैरह। टोटल प्रेशर चेंज कर रहा है और सबसे इंपॉर्टेंट टेम्परेचर को बोल रहा है कांस्टेंट रखने की बात। तो इसका आंसर मैं नहीं, आपसे चाहता हूं मैं, क्योंकि ये पढ़ाया है मैंने। कह रहा है प्रेशर को बढ़ाएगा और टेम्परेचर को क्या रख रहा है, कांस्टेंट रख रहा है। मैंने कहा अच्छी बात है, मैंने कहा बात आप एकदम पते की कर रहे हो कि भैया प्रेशर बढ़ा रहे हो, टेम्परेचर कांस्टेंट रख रहे हो, क्या होगा? क्या के सेम रहेगा? K will be same, K will decrease, K will increase, और K will increase initially and decrease when pressure is very high. इन चारों ऑप्शन में से क्या होने वाला है ये आपको बताना है, और कहां बताना है? कमेंट सेक्शन में। कहां बताना है भाई साहब? कमेंट सेक्शन में। कहां बताना है भाई साहब? कमेंट सेक्शन में, तभी मजा आएगा। बिल्कुल तभी मजा आएगा एक तरफा तरीके से। बिल्कुल जल्दी जल्दी जल्दी, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई तकलीफ तो नहीं, जल्दी बताओ, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई तकलीफ तो नहीं, जल्दी बोल दो। मेरे हिसाब से तो कोई तकलीफ की बात यहां पर होनी नहीं चाहिए। क्लियर है? चलो अब देखो, पता है यहां पर एक ऑप्शन आएगा तो थोड़ा देख के घुमाना पड़ेगा भाई, रुको। नहीं दिख रहा ना कुछ? हाँ नहीं दिखा, नहीं दिखा, नहीं दिखा, बिल्कुल सही है। मुझे पता है भाई तुम लोग फट से बोल देते हैं हाँ सर हमें पता है, हमें पता है ये आएगा, अरे हमें पता है, हमें पता है ये आएगा, तो ऐसा कर देते तुम, <coughs> इसलिए उसको छुपाना जरूरी था। अब क्वेश्चन नंबर 17 देख लो भाई, देख लो, देख लो भाई, देख लो, बिल्कुल देख लो। सेवनटीन, सेवनटीन्थ क्वेश्चन। अब तीन बचे, सत्रह अठारह उन्नीस, सत्रह अठारह उन्नीस, सत्रह अठारह उन्नीस, ठीक है। What will be the correct order of vapor pressure of water, acetone and ether at 300 degree centigrade, sorry 30 degree centigrade? आपको वेपर प्रेशर का ऑर्डर बताना है, ठीक है। Given that among these compound water has maximum boiling point and ether has minimum, और ये भी बोल दिया उसने वाटर का मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट <coughs> और ईथर का मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट। अब एक बात बताऊं आपको, एक तो गेम ऐसे ही हो सकता है, ये मैक्सिमम है ये मिनिमम है, तो इनका वेपर प्रेशर भी या तो इसका मैक्सिमम होगा या तो इसका मिनिमम होगा, मतलब एसीटोन वाला हमेशा बीच में होगा। सर ये बात याद रखना, एसीटोन वाला इन्हीं के बीच में होगा, तो आंसर में बी या सी होगा भैया, ये नहीं होगा। ये थोड़ा लॉजिक है, ये बिल्कुल लॉजिक है भैया, क्योंकि अगर एक का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा एक का बॉइलिंग पॉइंट कम है, तो डेफिनेटली इन्हीं दोनों में से कोई आगे पीछे होगा, वो तो बीच में ही रहेगा। तो भैया बीच में उसके दो ऑप्शन मिल गए, बी या सी, या तो बी आंसर है या तो सी आंसर है, <coughs> या तो बी आंसर है या तो सी आंसर है। मैंने कहा डन, <coughs> या तो बी आंसर है या तो सी आंसर है। मैंने कहा ठीक है, या तो इसका नंबर है या तो <coughs> इसका नंबर, <coughs> इन दोनों में से किसी का नंबर है। अब मेरे को एक बात बताओ सर, H2O का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है तो इसका वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर इतनी जल्दी नहीं होगा। इसको मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट मतलब इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, ज्यादा है तो ये जल्दी नहीं टूटेंगे, जल्दी नहीं टूटेंगे तो ज्यादा नहीं उड़ेंगे, तो इसका वेपर प्रेशर कम होगा 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे। और इसका बॉइलिंग पॉइंट जो है वो कम है, मतलब जल्दी आ जाएगा, 30 के आसपास भी हो सकता है, तो इसके वेपर प्रेशर जल्दी होंगे क्योंकि इसका बॉन्ड, इसके बॉन्ड्स वीक होते हैं। तो वेपर प्रेशर जो ज्यादा बनेंगे वो किसके बनेंगे, ईथर के, और कम किसके बनेंगे, वाटर के। तो मेरे हिसाब से तो आंसर बैठेगा ये, सबसे ज्यादा वेपर प्रेशर जो होगा वो ईथर का होगा, क्योंकि ईथर का बॉइलिंग पॉइंट कम है तो उसका बॉइलिंग पॉइंट जल्दी लाने के लिए ज्यादा वेपर प्रेशर बनेंगे, क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है। भैया वाटर का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, इसीलिए टाइम लगेगा उसका बॉइलिंग पॉइंट <coughs> आने में। <coughs> बिल्कुल, तो sir B for best answer. अरे यार कल मेरे को लग रहा है <coughs> मैंने थोड़ा सा ठंडी चीजें खा ली हैं <coughs> तो वापस चीजें चालू हो गई हैं, वापस चीजें क्या हो गई हैं, चालू हो गई है। तो मैंने कहा ठीक है, होता रहता है कभी कभी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। चलो बढ़े आगे बढ़े, सेवनटीन्थ एंड सेवनटीन एंड, चलो करें आगे, ये लीजिए, बताइए एटीन्थ, जल्दी सोचो, जल्दी सोचो, जल्दी भैया। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केसी बताना है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केसी बताना है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केसी बताना है। चलो at 500 kelvin equilibrium constant KC for the following reaction is 5। ठीक है भाई, at 500 kelvin equilibrium constant KC for the following reaction is 5। इस रिएक्शन का दे दिया 5। मैंने कहा इसका जरा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिख के दिखाओ। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होता क्या है sir? Product upon reactant. Product में क्या है? H I upon H two, इसकी पावर वन बाई टू, फिर यहां पर अपना आई टू, इसकी पावर वन बाई टू। बिल्कुल कोई दिक्कत तो नहीं? नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल सर। और इसकी वैल्यू भी दे दी है सर 5, इसकी निकालनी है। तो मैंने कहा इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बताओ, इसका क्या होगा? तो सर केसी इक्वल्स टू, ठीक है, कितना हो जाएगा product H two H two I two upon H I और उसका स्क्वायर, और इसका मांग रहा है। सर मैं अगर एक बात बोलूं, <coughs> ध्यान से सुनना, एक बात बोल रहा हूं, बस बहुत सिंपल बात है कि ये जो रिएक्शन है इसका जस्ट अपोजिट है, देख लो ना, रिवर्स कर दी गई है और रिवर्स करने के बाद स्क्वायर भी किया गया है, है ना। मतलब पहली बात तो आपको रिएक्शन क्या करनी है, रिवर्स करनी है। ऊपर वाली रिएक्शन को उल्टा कर दो, उल्टा कर दोगे तो एच आई आ जाएगा नीचे और ये ऊपर चले आएगा, रिवर्स कर देंगे तो इसको अगर मैं रिवर्स देखूं, पहले मैं सिर्फ रिवर्स देख रहा हूं, तो रिवर्स केस में क्या हो जाएगा, वन अपॉन के सी, जो कि अपना नया आएगा, जो कि अपना नया आएगा ये केसी डैश, ठीक है। कितना आएगा, ये हो जाएगा H two one by two, I two one by two और नीचे आ जाएगा एच आई, बिल्कुल ठीक है। एच टू कितना है भैया, ये उल्टा हो जाएगा तो ये भी उल्टा हो जाएगा, वन अपॉन फाइव आ गया, ठीक है। अब क्या हो रहा है सर, जब ये रिवर्स हो गया तो अब आप देखो क्या हो रहा है, इसका एच आई का स्क्वायर है और इन दोनों का कुछ नहीं है, तो इसका कर दिया है सर होल स्क्वायर, इसका क्या कर दिया, होल स्क्वायर। तो जो अब हमारा नया केसी करा है हमने, उसका क्या कर दिया, वन अपॉन फाइव का होल स्क्वायर ये किया है। तो होल स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन ट्वेंटी फाइव, और वन अपॉन ट्वेंटी फाइव का मतलब चेक कर लीजिए, जब इसका होल स्क्वायर करोगे तो एच टू अकेला, आई टू अकेला और इधर पे एच आई का स्क्वायर जो आ रहा है पॉइंट फोर, पॉइंट फोर। मेरे हिसाब से तो ये आंसर है, एक बार आप चेक करके बताओ, मेरे हिसाब से तो ये आंसर है पॉइंट फोर, पॉइंट फोर, जल्दी देख लो, पॉइंट फोर, जल्दी देख लो, जल्दी जल्दी जल्दी, पक्का पॉइंट फोर। ये देखिए आ गया। क्वेश्चन नंबर 18 खत्म है भैया, क्वेश्चन नंबर 18 खत्म है। अब बचा 19, लास्ट क्वेश्चन पे आ गए भैया, अब बचा है 19, मजा आएगा 19 वाले पे। डन, चलो ये देखिए, ओ ओ ओ ओ आज क्या हो गया भाई, आज मेरा दिमाग किधर चल रहा है, यहां लिख रहा हूं पॉइंट जीरो फोर, यहां टिक लगा रहा हूं पॉइंट फोर। आज क्या हो गया, आज क्या तबीयत फिर से बिगड़ गई ना, तो थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है यार। ए फॉर आलू आंसर है, तबीयत थोड़ी बिगड़ गई ना तो थोड़ा सा ठीक नहीं लग रहा है ये है। चलो कोई नहीं, आ जाओ। चलो क्या करें, पढ़ो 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 जल्दी पढ़ो, क्या बोल रहा है। In which of the following reaction the equilibrium remains unaffected on addition of small amount of argon at constant volume. Constant volume पे अपन ने आर्गन डाला है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे मतलब आपने इनर्ट गैस को ऐड किया है एट कांस्टेंट वॉल्यूम पे, है ना। मैंने आपको पढ़ाया था, अगर आपको याद हो तो, किस किस को ले चैटलियर्स प्रिंसिपल याद है, किस किस को ले चैटलियर्स प्रिंसिपल याद है, जिस जिसको ले चैटलियर्स प्रिंसिपल याद है हाथ ऊपर करेंगे सर। किस किस को ले चैटलियर्स प्रिंसिपल याद है जल्दी हाथ ऊपर करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी।
किस किस को ले चैटलियर्स प्रिंसिपल याद है, हाथ ऊपर करेंगे जरा, बिल्कुल बिंदास तरीके से हाथ ऊपर करेंगे, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं होनी चाहिए। ले चैटलियर्स प्रिंसिपल के लिए इनर्ट गैस ऐड की अपन ने कांस्टेंट वॉल्यूम पे। मैंने कहा ठीक है सर। सर एक बात हमेशा बताता हूं, कांस्टेंट वॉल्यूम पे जब ऐड कर रहे हैं तो वॉल्यूम में कोई चेंजेस नहीं आया है, वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आया है, तो सर सिंपल सी बात है, आपके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि और कुछ तो चेंज हो नहीं रहा है ना सर, ना टेम्परेचर चेंज हो रहा है, ना वॉल्यूम प्रेशर चेंज हो रहा है, कुछ चेंज नहीं हो रहा है। दोनों साइड अपन बोल रहे हैं कि concentration remains the same because आप कांस्टेंट वॉल्यूम पे ऐड कर रहे हो। किस पे कर रहे हो? कांस्टेंट वॉल्यूम पे ऐड कर रहे हो, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो सर जब कांस्टेंट वॉल्यूम है तो कोई फर्क नहीं पड़ना किसी के भी इक्विलिब्रियम पे, किसी के भी इक्विलिब्रियम पे कोई फर्क नहीं पड़ना। तो the equilibrium will remains unaffected in all the three cases. तो सुंदर आंसर है डी, डी फॉर दमदार आंसर। ये देख लो, जल्दी देख लीजिए, डी फॉर दमदार आंसर, फटाफट तरीके से देख लीजिए एक बार, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं हुई होगी, मेरे हिसाब से तो नहीं हुई होगी सर। <clears throat> समझ पा रहे हैं? बिल्कुल बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से और लाजवाब तरीके से आपके सामने ये कर दिया है, कोई कहीं से कहीं तक दिक्कत की बात नहीं है। <coughs> चलो देखो, जल्दी देखो, फटाफट देखो, जल्दी हो गया, जल्दी जल्दी जल्दी, कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का? चलिए तो सर ये सारे हो गए। एक मैंने आपको होमवर्क दिया हुआ है, कौन सा होमवर्क दिया था देख के बताओ एक बार। सर मैंने आपको दिया था, नहीं नहीं भाई उस पर आंसर दिख जाएंगे, नहीं जाना उस पर पीछे, <laughs> आंसर दिख जाएंगे, फालतू काम नहीं, बिल्कुल नहीं। तो सर वो आपको होमवर्क दिया है, वो आपको करना है, ठीक है। तो ये आपका बस एंडिंग पे आ गए अपन, बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से। अच्छा, किस क्वेश्चन में सबसे ज्यादा दिक्कत फेस हुई है एक बार कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, और अगर सब बेस्ट लगाओ तो एक बार फायर वाला इमोजी हो जाए, है ना, एकदम सर कतई जहर, मजा आ गया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप जानते ही हो बिल्कुल, अरे आप जानते हो एक नंबर काम करते हैं अपन भाई, काम अपना एक नंबर होता है, बिल्कुल बिंदास तरीके से, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, ठीक है। और अगर कुछ हो तो बता दीजिएगा सर, अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए। रेगुलरली आपको 11th और 12th के recorded lecture as well as live lectures provide करवाए जा रहे हैं, और सर सिर्फ Chemistry में नहीं, हर सब्जेक्ट में करवा रहे हैं, पूरा Magnet Brains पीछे है सर, आपके, बस लगे रहिए पूरी जान से। सब कुछ करवाया जा रहा है, आपको सिर्फ दो से तीन काम करने हैं, रोज टाइम पे आना है, बढ़िया तरीके से क्लास अटेंड करनी है और बस घर जाके प्रैक्टिस करनी है। इतना कर लो, काम हो जाएगा। <coughs> आप जानते हैं इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम दो चैनल है Magnet Brains के, जिसमें cbse बोर्ड और दिल्ली बोर्ड इंग्लिश मीडियम में, और आपके हिंदी मीडियम में इन दोनों के अलावा चार state board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इनको भी कवर किया जाता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, ये भी आपको मिलता है 101%, कोई दिक्कत की बात नहीं होती। साथ ही साथ E-Notes और ई बुक्स, इसकी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से अपने आप नोट्स को ग्रैब कर लीजिए, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली। ठीक है, दबा के लाइक और शेयर करेंगे, दबा के लाइक और शेयर करेंगे। और अगर कोई आज फर्स्ट टाइम आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको कल के लाइव लेक्चर्स और रिकॉर्डेड लेक्चर्स किस समय पे आने वाले हैं पता चल जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं? तो फिर हम मिलेंगे कल। अगर आप देखें तो पूरा Type 1 हो चुका है, पूरा Type 1 हो चुका है। अब बारी है किसकी? Type 2 की। तो कल मिलेंगे Type 2 पे। कितने बजे सर? सेम टाइम सेम जगह। तो कल मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।